नहीं चलेगा।
सुनो, मेरी बात सुनो भाई, पहले मेरी बात सुन लेने। मेरी बात सुन ले।
ओके, सुनाएँ। सुना।
क्यों तुम जो सवाल कर रहे हो, तुम उस चीज़ को जानकर और उसके अंदर गुलू कर कर तुम सामने से सवाल करते हो और हम जैसा जाहिल आता है उसमें फँस जाता है।
हुँ। गुलू क्या किया तुम्हारे सामने लिखा है।
फिलहाल मुझे जानकारी नहीं है फिलहाल मुझे इस चीज़ की जानकारी नहीं है और मैं इसका इस मौज़ू पर बहस करूँगा ही नहीं।
गुलू गुलू कहाँ किया? अच्छा, आपके घर में बहिश्ती ज़ेवर है? आपके घर में बहिश्ती ज़ेवर है?
अरे! हाँ, ज़रूर है।
निकालो।
अरे मेरी भाई, मैं इसकी मौज़ू पर बात ही नहीं करूँगा।
क्यों नहीं करोगे? ये आपने अख़लाक़ की बात की ना।
मैं मुझे इसके मुतालिक जब तक मैं अपने उस्ताद से जब तक सीखूँगा नहीं, उसके बाद ही मैं इसका च- जवाब दूँगा। मेरे इस इससे मौज़ू से कुछ लेना-देना ही नहीं मेरे को।
लेकिन ये तो लिखी हुई है। 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट, मसूद साहब मसूद साहब मसूद साहब मसूद साहब, एक बात बताओ, जब आप लोग अपनी औरतों को, अपनी बच्चियों को बहिश्ती ज़ेवर देते हो, देते हो ना शादियों में?
इसके अंदर हंड्रेड परसेंट आपने इसके अंदर गुलू किया होगा। हाँ जी। हाँ। जी। जी। जी, जी। जी, देते हैं।
सेक्सी ज़ेवर किताब देते हो ना?
नहीं, वो मालूम नहीं, हम तो ये सब पता नहीं सब देते नहीं देते अब हुआ होगा
झूठ बोलते हो ना अभी झूठ
झूठ बोले कौवा
किसी ने दिया जो।
अभी झूठ बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं।
काटे, काले कौवे से डरियो, मैं
अभी झूठ बोल रहे हैं।
ए, 1 सेकंड ये बैकग्राउंड में काला अबे तुम चुप रहो।
मायके चला जाऊँगा तुम देखते रहियो, मैं मायके चला जाऊँगा तुम देखते रहियो।
झूठ बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं। झूठ बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं
अरे साहिल भाई, मैं क्या बोल रहा हूँ,
काम झूठ
झूठ बोल रहे हैं।
मुझे इस
हाँ।
बोलो झूठ बोलो झूठ बोलो, बार बार बोलो बार बार बोलो बार बार बोलो, हर जगह पे बोलो और जोर जोर से।
मैं आप जो सवाल जो मैं
आप लोग देते हो भाई लोग, आप अपनी बच्चियों को शादियों में देते हो भाई लोग।
अरे मेरी बात सुनो भाई पहले।
बहिश्ती ज़ेवर, सेक्सी ज़ेवर देते हो आप लोग।
अरे मेरी बात सुनो।
हाँ, बोलो। अच्छा आपके घर पे है ना बहिश्ती ज़ेवर निकाल लो ना, अभी निकालो।
मैंने क्या मैं मैं सवाल लेकर आया था।
अभी निकाल लो ना बहिश्ती ज़ेवर आपके घर से।
आप मैं मेरी बात मैं क्या मैं सवाल लेकर आया था आपसे।
करना लेकिन बहिश्ती ज़ेवर निकालो तो सही, इतनी बेग़ैरती वाली बात आपके इस मौलाना डंगर ने लिखी हुई है, उसको तो डूब मरना चाहिए।
अबे भाई, यहाँ पे ब- बहिश्ती ज़ेवर, फ़ज़ाइल वग़ैरह सब किताबें रखी हुई है और फिलहाल वालिदैन
तो यार 1 मिनट रुको मेरे को मेरी बात कंप्लीट करने दो प्लीज़। पहली बात तो इस डंगर मौलाना, मौलाना अशरफ़ अली थानवी को डूब मरना चाहिए था जब उसने बात लिखी। अब वो तो मर गया, जहन्नम विसाल हो गया। लेकिन कोई अगर ऐसे डंगर को रहमतुल लिल आलमीन कहे, रहमतुल आलमीन नहीं, रहमतुल्लाह अलैह कले- कहे, ऐसे डंगर को भी चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। जो ऐसे डंगर को रहमतुल्लाह कहे
अरे जनाब, जिस मैं क्या बोल रहा हूँ ना, आप क्या सुन रहे हो? मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि मुझे इस मौज़ू पर बात ही नहीं करनी आपसे, आप दूसरा मु-
हाँ। अच्छा ये बात सही है या गलत है पहले अच्छा 1 मिनट मसूद साहब, थोड़ी देर के लिए मान लो कि ये मौलाना अशरफ़ अली थानवी डंगर साहब ने नहीं लिखी है, बल्कि आला हज़रत ने लिखी है।
हाँ। एक से 1 सेकंड 1 सेकंड 1 सेकंड मेरी बात सुनो। आ- आप बात पूरी कर लेना बस मेरी एक थोड़ी-सी बात है।
हाँ।
सुन रहे हो?
बोलो। सुन रहा हूँ, बोलो।
मैं ऐसा बोल रहा हूँ, आप जो चैनल जो बनाए हुए हो, आपको कम से कम सामने वाले के जो मद्दे मुकाबिल है आपका, उसके मुताबिक आपको उससे बातचीत करना चाहिए।
हाँ। हाँ।
अब वो जिस रिलीजन को मानता है, उसके जो उलमा है, उसके हिसाब से, तुम उसकी उसके अल्फ़ाज़ को लेता आप तुम डायरेक्ट डंगर मौलाना बोल रहे हो, अच्छे से अल्फ़ाज़ से बोला, अच्छे अल्फ़ाज़ से नाम लो।
ठीक है, मैं मैं आपको भी मौका दूँगा मसूद साहब। सुनो ना मसूद साहब, आप मेरे प्यारे भाई हैं। जो ऐसी बात लिखे सुनो, जो ऐसी बात लिखे, जो बच्चियों के साथ सेक्स करने की बात लिखे, वाक़ई में डंगर और महाडंगर है।
एक सेकंड, ऐसे अल्फ़ाज़ ना
आपको नहीं लगता जो इस तरीके से बच्चों के बारे में इस तरीके से जो बात लिखे, वो डंगर है, आपको नहीं लगता?
मैं कह रहा हूँ तुमसे। अरे जनाब, आपके ना अल्फ़ाज़ सही है ना आपके अल्फ़ाज़ सही है ना, गुमराहियत टपक रही है और आपके अल्फ़ाज़ से ही आपको मालूम हो रहा है कि आप एकदम पूरी तरह के पूरी तरीके से बातिल है आप, आपके अल्फ़ाज़ों से ही।
अच्छा मसूद साहब मसूद साहब 1 मिनट चलिए, मैं थोड़ी देर के लिए जो है वो अपना वर्ड वापस लेता हूँ।
हाँ। जी।
मुझे एक बात बताओ, अगर यही इबारत यार सोच रुको तो सही।
हाँ, आप अपने वर्ल्ड को आप देखो मुफ्ती यासिर साहब के चैनल पे जाइए, आप वगैरह के चैनल पे जाओ, उनके अल्फ़ाज़ सुनिए आप, किस तरह लोग किस तरह लोग बात करते हैं सामने वालों से।
मसूद साहब। अच्छा रुको तो सही, मसूद साहब प्लीज़ रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के क्योंकि आप मैं तबलीग जमात में रह चुका हूँ, मुझे आपसे मोहब्बत है, तबलीगी भाई लोग से भी मोहब्बत है।
हाँ। हाँ, ठीक है, ठीक है।
मैं सिर्फ़ इतना पूछ रहा हूँ आपको अच्छा, आप स आप ये सोचो कि ये इबारत जो है ये अशरफ़ अली थानवी साहब ने नहीं लिखी है, ठीक है, छोड़ दो।
हाँ, ऐसे अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करें।
आप ये बताओ कि ये इबारत थोड़ी देर के लिए मान लो काला हज़रत अ, सॉरी आला हज़रत साहब ने लिखी है, ठीक है?
जी। जी।
अ, क्या कहते हैं उसको अ, फ़ाज़िल बरेलवी।
जी, जी।
फ़ाज़िल ब बरेलवी अहमद रज़ा ख़ान साहब ने लिखी है ये, आला हज़रत साहब ने।
जी।
ये बात जो लिखी हुई है कि बच्चियों से सेक्स करने में आप पर गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होता।
जी।
अगर वो पानी मुबारक जो है पानी मुबारक जो है वो बाहर ना आ जाए, बच्ची इतनी छोटी हो कि उसके जो 2 पैसेजेस है, शर्मगाहें हैं, वो मिल ना जाए।
हाँ जी। जी।
आप बताओ ये जो इबारत है, ये बेग़ैरती वाली चीज़ है क्या नहीं है? छोड़ दो कि इसको किसने लिखी है, पहले ये बताओ कि ये बात गलत है या नहीं है?
अरे 1 सेकंड, अब मैं जो बोलना चाहता हूँ आप सुनिएगा, मैंने आपकी पूरी बात सुनी।
इसका जवाब देके बोलो।
अ, मेरी भाई मेरी मेरी बात सुनो ना, आप इसका जवाब मिल जाएगा आपको, उसी के अंदर ही।
हाँ, ओके।
अभी जो आप कौन-से रिलिजन यानी आप कौन से धर्म को मानते हैं?
उस पर मैं आऊँगा, पहले इस बात का तो जवाब दे दो कि ऐसी बात जिसने लिखी हुई है, ये बात सही है या गलत है?
आप देखो मेरी बा आपने क्या बोला? अभी आपने जो बोला कि अगर ये जो किताब जो है अबे मेरी बात तो सुनो पहले तुम, मेरी बात
हाँ।
साहिल भाई इनको बैसाखी चाहिए अब।
सुनो।
हाँ, बैसाखी चाहिए वो तो है।
मेरी बात सुनो।
हाँ।
अभी आप कौन-सी रिलिजन को मान रहे हैं?
मैं कोई रिलिजन को नहीं मानता हूँ प्यारे भाई।
कोई भी किसी धर्म को नहीं मान रहे।
किसी भी को नहीं मानता हूँ।
यानी मुल्हिद हो चुके हो, पूरी तरह से।
हाँ, मुल्हिद हूँ।
ऐसा, तो फिलहाल मुझे इस मौज़ू पर बात ही नहीं करना, आपसे।
हाँ, वैसा। क्यों नहीं करना है?
अरे मुझे इसकी तहक़ीक़ नहीं है, मैं ज़ाहिर-सी बात है जिसकी मुझे तहक़ीक़ होगी मैं इस पर बात ही नहीं करूँगा। क्यों मा मुझे मालूम है, आप लोगों ने इस इबारत वग़ैरह जो भी हो आपने इसके अंदर गुलू करके रखा हुआ है और आप मुझे फँसा देंगे, मुझे अच्छी तरह तरीके से मालूम है।
अच्छा तो तहक़ीक़ करके आएँगे इस बारे में? अच्छा अरे गुलू-गुलू हमने अच्छा सुनो, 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 मसूद साहब मसूद साहब मसूद साहब, थोड़ी देर के लिए हम ये मान लेते हैं कि आपकी कोई भी इस्लामिक किताब में ये बात नहीं लिखी है, ठीक है?
अगर मुझे मालूम होता तो मैं आपसे बात करता इस इस मौज़ू के ऊपर। हाँ, हाँ। जी, बोलिए।
मुझे सिर्फ़ इतना बताओ कि ये जो बात लिखी हुई है, ये बात बेग़ैरती वाली है क्या नहीं है?
अरे जनाब, आगर पीछे का सियाक़-ओ-सबाक़ देखा जाता है। सियाक़-ओ-सबाक़ तुम एक चीज़ को ले लेते हो उठा के।
अच्छा, कौन से सियाको सियाको सबाक में प्यारे भाई
हाँ, बोलो।
कौन से स स सियाको सबाक में एक बच्ची के साथ और इतनी छोटी बच्ची जिसका पैसेज आपको समझ में नहीं आ रहा है कि अगला और पिछला मिल जाए या नहीं मिल जाए, उसके साथ सेक्स करने की बात हो रही हो। कौन से सियाबो अ, सियाको सबाक में ये बात लिखी हुई तो वो बात जो है वो सही हो जाती है, ये बताइए?
नहीं, मुझे मजाक नहीं उड़वाना अपनी चीज का, मैं नहीं बताऊंगा।
मैं सियाक़-ओ-सबाक़ समझते हो मैं क्या बोल रहा हूँ?
जी।
जनाब, सम समझते हैं?
हाँ। हाँ?
क्या? सियाक़-ओ-सबाक़ समझते हो?
बिल्कुल समझता हूँ भाई, कॉन्टेक्स्ट समझ में आता है मुझे।
हाँ, तो फिर हाँ, तो फिर वो पूरी आगे पीछे के 3-4 सफ़े पढ़ो, उसके जो जो मौज़ू है, उस मौज़ू की पूरी पूरी हर चीज़ पढ़ो तुम।
ये देखो ना ऊपर लिखा है, ऊपर नीचे क्या लिखा है देखो, ये देखो ये देखो नीचे नीचे वाली इबारत भी मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। If a person wraps his penis with a cloth and has intercourse अगर एक बंदा
अरे जनाब, तुम 1-2 फ़क़रे पढ़कर तुम क्या साबित कर लोगे तुम क्या साबित कर लोगे 1-2 फ़क़रे पढ़कर? तुम पूरे इस्लाम को बर्बाद कर दोगे अरे जनाब।
ये साबित करना चाहते हैं मसूद मसूद साहब, ये साबित करना चाहते हैं कि अगर आपने एक बेग़ैरत शख़्स की बेग़ैरती को बेग़ैरती नहीं कही, तो आप खुद भी बेग़ैरत हैं, ये साबित करना चाहते हैं, क्योंकि आप लोगों की इंसानियत इतनी मर चुकी है कि एक गलत बात को आप लोग खुल के कंडेम भी नहीं करते हो।
जी, जी, जी। अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाह हिदायत दे। अरे मैं मैं क्या बोल रहा हूँ मसूद भाई अ, क्या ये स साहिल भाई।
हाँ।
मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि अब मैं ऐसा कहना चाहता हूँ कि आप हैं ना, मैं तो एकदम एक नंबर का जाहिल इंसान हूँ।
हाँ। हाँ।
इंशाअल्लाह पढ़ रहा हूँ मैं, आगे चलकर इल्म हासिल होगा।
ओके।
<clears throat> मैं ऐसा बोल रहा हूँ फिलहाल आपसे मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप हैं ना, आप मुनाज़रा कीजिए किनके साथ?
हाँ। हाँ।
मुफ्ती यासिर साहब के साथ।
किनके साथ? लेके आइए।
मुफ्ती यासिर साहब, मुफ्ती यासिर वादी जो है वो
लेके आइए।
एक मुफ्ती साहब हैं, वो अमेरिका होते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स में होते हैं, तो वो रिप्लाई कर रहे हैं।
उनसे आप मुनाज़रा कीजिए। आप दूध का दूध।
ये एक्स मुस्लिम्स को और हिंदूज को। मगर मैं समझता हूँ वो रिप्लाई उनमें बात करने का मेरा जो ख्याल है, उनके अंदर वो कॉम्पिटेंसी नहीं है बात करने की, और ना ही वो ऐसे यानी कि कॉन्फिडेंस से बात करता है जिससे अगला बंदा मायूस हो, उल्टा मायूस हो इतने लोग। वाजिद साहब की बात कर रहा हूँ।
अच्छा, और आप उस हराम के पिल्ले वजड़ी की बात कर रहे हैं जिसने मोहम्मद गजनवी नामक मादर चोद इंसान, I am really sorry क्योंकि मेरे को वो जब मैंने ऑडियो सुना, I am really really sorry guys, लेकिन मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता हूं। I am really sorry. ये उस शख्स की बात कर रहा है, एक हराम का पिल्ला, मोहम्मद गजनवी नामक हराम का पिल्ला, ये हमारे भारत पे अटैक करता है, यहाँ की मंदिरों को तोड़ता है, हजारों की संख्या में लोगों को मारता है, औरतों को स्लेव बनाता है, लूटमार करता है, और ये खुद किताबों में, इनकी किताबों में लिखा हुआ है, तारी, तारीख इब्ने कसीर में लिखा हुआ है। वो चीज मैं पेश करूंगा और मैंने इस्लाम क्यूए के हवाले से भी वो चीज पेश की है, इनकी किताबों में लिखा है। ऐसे हराम खोर मोहम्मद गजनवी को वो रहमतुल्लाह अलैह कहता है।
महमूद गजनवी होगा जनाब, महमूद गजनवी।
अब वही महमूद गजनवी या जो भी गजनवी जिसने अटैक किया, उसको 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 आप रहमतुल्लाह कहते हैं?
महमूद गजनवी, महमूद नाम सही से लीजिए आप। इसी इस यही यही तो वजह है आपको तो इबारतें
नहीं
अरे जो
पढ़ते हैं पर
मसूद साहब, नहीं, एक मिनट, एक मिनट, आप इसको
तो मादरचोद ना।
जी।
इसको रहमतुल्लाह कहेंगे जो हमारे भारत पे अटैक करके यहाँ के लोगों को मारकर, उनकी औरतों को स्लेव बनाकर, मंदिरों को तोड़कर, यहाँ का माल लूट कर लेके गया, उसको आप रहमतुल्लाह कहेंगे? चाहे वो मोहम्मद गजनवी हो या महमूद गजनवी हो, आप रहमतुल्लाह अलैह कहेंगे? मसूद साहब, भारतीय होते हुए मेरे सवाल का भी जवाब दो।
मेरी बात सुनो जनाब, वो जंग हुई थी सामने से, वो सामने से जंग हुई थी, अब जंग हुई थी।
आप आप भी उसको रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं?
बिल्कुल जनाब, बिल्कुल नेक थे, वली थे बहुत बड़े महमूद गजनवी।
आप उसको रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं जो भारत पे अटैक करे?
अरे महमूद गजनवी बहुत बड़े अल्लाह के वली थे, मैं मानता हूँ।
तो आप उसको जो भारत पे अटैक करे,
हमारे उलमाए हक उनको मानते हैं।
सुन भाई मेरा सवाल सुन, जो भारत पे अटैक करे, यहाँ के लोगों को मारकर, मर्दों को मारकर, उनकी औरतों को स्लेव बनाए, लूटमार करके यहां से लेके जाए, भारत भारत, और आप एक भारतीय है, आप भारतीय होते हुए उसको एक अच्छा इंसान कह रहे हैं?
जी जी।
<clears throat> देखो फ़िलहाल मेरी बात सुनो, आप मैं क्या बोल रहा, मैं मुफ्ती यासिर की बात कर रहा हूँ, महमूद गज़नवी की कर रहा हूँ।
क्या आप भारतीय होते हुए ऐसे इंसान को रहमतुल्लाह अलैह अच्छा इंसान, अल्लाह का वली कहेंगे जो हमारे भारत पे अटैक करे? मेरा सवाल है।
वैसे तो अगर मैं मैं कहने जाऊँ वैसे तो खुद हिंदुस्तानी
क्या आप भारतीय होते हुए ऐसे शख्स को अच्छा इंसान, अल्लाह का वली कहेंगे जो भारत पे अटैक करे, लूट-मार करके यहाँ से लेके जाए?
हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की मस्जिदें तोड़ी जा रही है, जो तुम रिलीजन को मानते हुए रिलीजन
इस सवाल का जवाब मुझे चाहिए, मैं दूसरी बात नहीं करूँगा।
लूटमार नहीं थी, वो जंग थी, वो जंग मुकर्रर की गई थी पहले से।
हाँ?
जंग मुकर्रर की जाती है, वो जंग मुकर्रर हुई थी और वो सारे का सारा जंग के अंदर हासिल हुआ था।
क्या जंग मुकर्रर हुई थी? क्या क्या जंग मुकर्रर हुई थी, ज़रा बताएँ? और और आप किसके साइड से खड़े होंगे?
मैं कह रहा हूँ।
1 मिनट 1 मिनट, 2 सवाल।
हाँ।
एक तो जंग क्या मुकर्रर हुई थी, पहला सवाल ये। दूसरा सवाल, अगर जंग मुकर्रर हो भी गई, आप भारतीय होते हुए किसके साथ खड़े होंगे? भारतीय के साथ खड़े होंगे या बाहर वाले के साथ?
अरे जनाब आप हम
इसका आपने जवाब देना है।
ये जो आपने जो चैनल बनाया है आपने कोई ये नहीं क्या वो इफ़रादी की बात छोड़ो तुम।
वो सब छोड़ दो, अभी मेरे सवाल का जवाब दो, जंग क्या मुकर्रर हुई थी और भारतीय होते हुए आप किसके साइड से होंगे?
तुम मैंने पहले सवाल किया था आपसे, मैं क्या बोला आप मुफ्ती यासिर साहब से आप मुनाज़रा कीजिए आप मुफ्ती यासिर साहब से मुनाज़रा कीजिए।
मसूद साहब, तेरे डंगर मुफ्ती को लेके आ, उस बेग़ैरत मुफ्ती को लेके आ, हम बात करेंगे।
हाँ। कर लेंगे जनाब।
लेके आओ डंगर मुफ्ती को। पहले तुम तो बताओ तुम भारतीय होते हुए क्यों शर्म आ रही है?
अरे हम लाएँगे उसकी टेंशन मत लो, तुम मत भागना, दुम हिलाकर तुम मत भागना पीछे से।
मसूद मसूद, क्यों शर्म आ रही है?
तुम हिलाकर आप मत भागना।
भारत के अंदर रह के कमाते हो, खाते हो, तुमको शर्म आ रही है भारत भारत का साइड लेने के लिए तुमको शर्म आ रही है? मसूद? इतने बेग़ैरती हो ग हो चुके हो तुम लोग? भारतीय रहते हुए भारत का साइड लेने के लिए तुमको शर्म आ रही है?
मैं ऐसा बोल रहा हूँ, मैं मुफ्ती यासिर वाजिदुल को लेकर आऊँगा।
तुम बाहर वाले का साथ दोगे?
आप जी?
तुम मसूद, मैं तुम्हारी बात कर रहा हूँ।
हाँ जी।
तुम भारतीय होते हुए तुम किसका साइड दोगे?
जी, जी।
भारतीय का साइड दोगे या बाहर वाले का साइड दोगे? पहले इसका जवाब दो यहाँ पे।
मैं उस शख़्स का उस शख़्स के साइड होऊँगा, जो शख़्स जो लोगों पर ज़ुल्म ना करता हो और लोगों पर फ़ितना जो अपने अवाम के अंदर फ़ितना फ़साद ना फैलाता हो वग़ैरह अपने अ, अपने घरों अप घर वालों, अपने गाँव वालों, अपने शहर वालों, अपने देश वालों पर ज़ुल्म ना करता हो।
तो जो भारत पे अटैक करे वो अच्छा शख्स है या बुरा शख्स है? जो मसूद मसूद, ये देख ये देख ये देख ये देख क्या लिखा हुआ है, ये देख ये देख ये देख।
साहिल भाई आप पढ़ो।
मोहम्मद महमूद गज़नवी ने खुद बताया कि जब हमने 409 हिज हिजरी यानी सन 1018 में हिंदुस्तान पर हमला किया, तो हम एक ऐसे शहर में पहुँचे जहाँ 1000 बड़े-बड़े महल थे और 1000 मंदिर थे। इन सभी मंदिरों में बहुत सारी मूर्तियाँ थी। एक मूर्ति पर 1 लाख दीनार इतना सोना था, जिसकी कीमत अभी के हिसाब से ढाई करोड़ से ज़्यादा बनती है।
और एक हज़ार से ज़्यादा मूर्तियों, मूर्तियाँ चांदी की थी। हमने उन सभी को छीन लिया। इसके अलावा भी बहुत से माल दौलत को हमने छीना, जिसकी गिनती भी नहीं की जा सकती। हिंदुस्तानियों को के तीन सौ छप्पन हाथी पर भी हमने कब्जा कर लिया। सभी दौलत को हासिल करने के बाद हमने पूरे शहर में आग लगा दी। क्या किया पूरे शहर में? आग लगा दी। पूरा शहर जल गया, केवल निशान बाकी रहे। यानी सभी मंदिर मूर्तियाँ जला दी गई। इस हमले में पचास हज़ार हिंदू कत्ल किए गए और बीस हज़ार लोग मुस्लिम हो गए और फिफ्टी थ्री यानी तिरपन हज़ार मर्द औरतें, औरतों को गुलाम बना लिया गया पाँचवें हिस्से के तहत।
तिरपन
महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पर कई बार हमला किया था।
तिरपन हजार साहिल भाई
ये सभी जानकारी महमूद गजनवी के सिर्फ़ एक हमले की है और ये सभी बातें इस्लामिक तारीख की मशहूर किताब तारीख इब्ने कसीर समेत कई किताबों में लिखी है।
साहिल भाई
तारीख इब्ने कसीर 730 हिजरी के आसपास लिखी गई थी, यानी अभी से लगभग 700 साल पहले। जी, नीचे करो अमित साहब।
मैं करता हूँ साहिल भाई यहाँ तिरपन हजार मर्द औरतों को गुलाम बना लिया पाँचवें हिस्से के तहत उसको भी जरा क्लियर कर दो।
पाँचवें से इंटू फाइव करना है आपने।
हाँ ये तिरपन हजार नहीं है ये दो लाख पैंसठ हजार के आसपास पहुँच रहे हैं। ये इनका वन फिफ्थ हिस्सा बता रहा है तिरपन हजार इनके हिस्से में आया है।
अच्छा, अभी किसी को अगर आ, ये बात तारीख इब्ने कसीर में लिखी हुई है, अभी जितने लोग देख रहे हैं वो क्या करें, सिंपल मोबाइल स्कैनर जो होता है ना, ये देखिए यहाँ पे एक स्कैनर नजर आ रहा है आपको, स्कैन एंड रीड करके। इस स्कैनर पे आप जाके स्कैन करिए, ये सीधा आपको तारीख इब्ने कसीर के उस पेज पे लेके जाएगा जहाँ पे ये बातें लिखी हुई है। जितने लोग देख रहे हैं, सात हजार लोग देख रहे हैं, इनमें से जितने मोमिन हजरात है और जो गैर मोमिन हजरात भी है, अगर आप लोगों को इसका अभी का अभी प्रूफ देखना है तारीख इब्ने कसीर से, ये स्कैनर जो लगाया हुआ है, और सभी सारे लोग लोगों से रिक्वेस्ट है कि जैन भाई के लिए एक गुलाब का फूल भेजे। उन्होंने ये मेहनत करके ये फाइल बनाई हुई है जिसमें उन्होंने ये स्कैनर क्यूआर कोड लगाया हुआ है, जिससे आप सीधा उस किताब के हवाले पे चले जाएँगे। एक गुलाब का फूल जैन भाई के लिए, ये उनकी मेहनत है।
और ये जैन भाई एक ऐसी से
जैन भाई हमारे वो खुद आकर बात नहीं कर सकते सिक्योरिटी इशू के वजह से। ये उन्होंने ये पूरी मेहनत की है और उन्होंने बाकायदा ये क्यूआर कोड लगाया हुआ है ताकि कोई भी ये नहीं कहे कि हवा में फायरिंग की है।
और जैन भाई इस तरह के और भी डॉक्यूमेंट बना-बना के देंगे आगे, जो हम लोग आपको पेश करेंगे। तो जैन भाई ने बहुत ज़बरदस्त
जी, ये डॉक्यूमेंट हम कोशिश करेंगे कि इसको जो है ना गूगल ड्राइव पे किधर जो है अपलोड किया जाए ताकि ये सारे लोगों के लिए एक्सेसिबल हो। ये बस एक छोटा-सा उसका आप समझ लीजिए कि क्या कहते हैं उसको डेमो है ये।
होता है।
अभी जाके कोई भी जी, जी अमित साहब।
तो ये साहिल भाई ये मसूद साहब बोल रहे थे मदरसे से फ़ारिग आलिम है और किसी मुद्दे पे बात नहीं करनी।
हाँ। किसी मुद्दे पे इनको बात ही नहीं करना है। तालिब इल्म है कहा उन्होंने, मदरसे के तालिब इल्म है। अब वो जो परसों एक मुफ्ती साहब आए थे, वो तो मुफ्ती साहब थे, वो जब हमारे सामने नहीं टिक सके, तो ये तालिब इल्म लोग जो है कहाँ से टिक पाएँगे? जब
वो तो यार मुफ्ती नहीं, टीवी वाला मुफ्ती था, टीवी वाला मौलाना की तरह।
जब उनका हमने ये मामला ही खत्म कर दिया कि मैं किसी धर्म को, मैं किसी रिलीजन को नहीं मानता, उनकी जब बैसाखी टूट गई, तो उन्होंने कहा मुझे बात ही नहीं करना है। मैं बात ही नहीं करूँगा, क्योंकि बैसाखी खत्म हो गई ना। <laughs> अब मैं बोलता कुछ कि मैं इसको मानता, अच्छा तुम्हारी फलाना किताब में ये लिखा हुआ है, खोलो।
अब ये
हालाँकि बोलता झूठ, लेकिन कोशिश ज़रूर करता बैसाखी लेने की, वो हमने तोड़ दी, मानते ही नहीं। तो बोले हम बात ही नहीं करेंगे आपसे।